हाई, वेलकम तो माई चनल इस वीडियो में हम पढ़ेंगे टेस्ट आफ दिजबिल्टी बाई एट ध्यानती जीगा, वाट इस दे रूल रूल इस, अ गिवेन नंबर इस दिजबिल बाई एट ओनली वेन दा नंबर फांड बाई लाश्ट थ्री डिजबिल्टी इस दिजबिल्टी बाई एट गनली का मतलब है कि ये नंबर या ये नंबर ये ये वी नंबर या फिर ये नंबर क्या कोई भी नंबर जो आपके माइंड में है वो एट से डिजबिल्टी तभी होगा जब जब उस नंबर के last three digits last three digits last three digits जो है 8 से divisible हो यह जो last के three digits से ज़दी divisible होंगे 8 से तभी यह पूरा नंबर जो है divisible होगा 8 से चलिए चेक करते हैं कि क्या यह rule फालू करता है यहाँ चेक कर लेते हैं 104 क्या 8 से divisible है जहां देज़ेगा 8 बंज़ा 8, 8 के टेबल पढ़िए 8 बंज़ा 8 ही जबर जाएगा 10 में और 2 बंज़ेगा 24 हो जाएगा और 8 3 ज़े 24 तो यह 8 से cancel out हो गया 13 आगे आपका quotient तो यहाँ पर यह 8 से 104 डिजबल है, मतलब three digits से बनने वाला, जो last three digits से बनने वाला जो नंबर है, वो 8 से डिजबल है, इसका मतलब कि यह नंबर पर डिजबल होगा 8 से, बस इतना ही check करना है यहाँ पर check करिए यहाँ पर 312 है यह यहाँ पर check कर लेते हैं तो 312 जो है यदि 8 से कर जाएगा तो हो जाएगा नंबर पर डिजबल होगा, 8 से कररेक्ट, यहाँ पर देख लाते हैं 218, 218 से डिजबल है या नहीं है 8 बंजा 8, और 8 टूजा 16 हो जाएगा और कितना बचेगा 4, 1, 5, 58 8 की टेबल में 58 आता ही नहीं है इसलिए डिजबल नहीं है तो मतलब कि यह नंबर भी डिविजबल नहीं होगा 8 से, ओके यहाँ बजान देजिएगा यहाँ पर चेक करने के लिए हम क्या करेंगे 514 को डिवाइट करेंगे 8 से, 8 बंजा 8 यहाँ पर हो जाएगा 8, 7 जा, 56 हो जाएगा 8, 7, 8 8, 6 जा 8, 6 जा 48, 48 कितना बचा यह बचा 2, 3, 3, 34, 34 8 के टेवल में 34 कभी नहीं आता इसलिए यह डिवाइड, 8 से नहीं हो पा रहा है इसलिए यह नंबर भी डिवाइड नहीं हो पाएगा, exactly डिवाइड नहीं हो पाएगा डिवाइड तो हो ही जाएगा, decimal में आ सकते हैं तो था, उसमें आप देख रहा होंगे कि 4 वाले केस में आप बस चेक कर रहे थे यूनिट्स डिजिट को मतलब यह सरी, 2 वाले केस में डिजिबल्टी बाइड 2 से आपके वाले यूनिट्स पेस को देख रहे थे कि वो 2 से डिजिबल है कि नहीं अब जब आपने 4 से चेक किया तो आप चेक कर रहे थे कि 2 डिजिट से बनने वाला जो डिजिट है वो डिजिबल है कि नहीं है कि नहीं, 4 से चेक करने के लिए आप पढ़ रहे थे कि 2 डिजिट से last 2 डिजिट से बनने वाला जो नमबर है यदि वो 4 से डिजबल होगा तो पूरा नमबर भी डिजबल होगा 4 से और जब 8 की बात कर रहे हैं हम लोग तो 3 डिजिट ले रहे हैं आखिर माजरा क्या है देख रहे हैं एक एक डिजिट बढ़ रहा है इसका मतलब कि 2 के केस में यूनिट्स डिजिट मतलब कि 1 डिजिट ओके वन डिजिट और लास्ट से वन डिजिट ओके लास्ट वन डिजिट ले रहे हैं टू के केस में और 4 के केस में ले रहे थे लास्ट टू डिजिट अब एट के के केस में ले रहे हैं लास्ट थ्री डिजिट तो हम पता है 16 केस में क्या लेंगे last 4 digits ठीक है similarly we can go on and on जितना ही multiply करके आप numbers लाते रहेंगे 2 से वो सारे आएंगे जिसे कि 2 तूजा 4 होता है 4 तूजा 8 होता है 8 तूजा 16 होता है 16 तूजा 32 होता है 32 वाले case में क्या होगा 5 यहाँ पे रहेगा फिर वैसे ही 64 होगा तो क्या होगा 6 numbers को divide हो जाए 64 से तो इस तरीके से होगा इसका जो proof है ना वो 4 के proof में ही नहित है आप duty by 4 का जो मैं पूर्फ बताया हूँ उसको ध्यान से देखेगा पूरे concentration पूरा awareness के साथ आपको बिल्कुली समझ मा जाएगा कि इन सबका सेम ही है या फिर आप 2 वाला भी देखेगा 2 वाला देखेगा 4 वाला देखेगा दोनों को देखेगा तब आपको 8, 16, 32 और 64 या फिर उसके आगे आने वाले 128 या इस सारे से जितने भी 270 पस के numbers होगे वो सारे के सारे आपको इदम से figure out हो जाएंगे कि क्यासे ये बना है ओके तो मैं इसमें proof नहीं दे रहा हूँ इसका आप मैं इतके बद समझा दिया कि कैसे होता है आप खूद ये analyze कर सकते हैं फिर भी आपको यह दिकत होती है तो बिल्कुल आप कमेंट बाक्स में लिख सकते हैं और मुझे बता सकते हैं मैं बिल्कुल उससालब कर दूँगा अभी के लिए thank you so much for watching